Hello students, welcome to my channel. आज हम देखेंगे green house effect kya hai एंड इसके साथ ही साथ global warming भी देखेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। सो green house effect kya hai? बेसिकली एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि अर्थ के सरफेस को गर्म करता है। ओके, यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जो कि पृथ्वी की सतह को गर्म करती है। When the sun's energy reaches the earth atmosphere, जब सन की एनर्जी हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में आती है, some of its it is reflected back to the space and rest is absorbed and re-radiated by greenhouse gases. जब सूर्य की किरण पृथ्वी की सतह पर आती है तो उसमें से कुछ हिस्सा तो वापस स्पेस में चला जाता है, लेकिन कुछ हिस्सा ग्रीन हाउस गैसों के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और वापस से पुनः वो विकिरित, विकृत होती हैं, बेसिकली री रेडिएटेड होती हैं। ओके, उनका विकिरण फिर से होता है उन गैसों के द्वारा। सो, अब ये ग्रीन हाउस गैसें कौन-कौन सी हैं? जैसे वाटर वेपर हो गई, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, ozone और कुछ आर्टिफिशियल केमिकल जैसे कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, है ना। तो इन सब के द्वारा बेसिकली क्या होता है कि गैसें एब्जॉर्ब हो जाती हैं और री रेडिएटेड हो जाती हैं। ये ग्रीन हाउस गैसेस कहलाती हैं। The absorbed energy warms the atmosphere and the surface of earth. जो एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली जाती है इन गैसों के द्वारा, तो क्या होता है, एटमॉस्फेयर उससे और गर्म हो जाता है, जिससे कि पृथ्वी की सतह हमें गर्म लगती है, है ना। वहाँ का एटमॉस्फेयर, वहाँ का वातावरण जो होता है तो गर्म हो जाता है। और इस प्रोसेस से जो अर्थ का टेम्परेचर है, तो एक अगर एवरेज टेम्परेचर की बात की जाए तो 33 डिग्री सेल्सियस या उससे भी ज़्यादा तक लगभग गर्म रहता है। ओके, सो ये स्टेप्स हैं जिनके थ्रू आपकी सन की एनर्जी आती है और किस तरह ये मीन्स री रेडिएटेड, री रेडिएटेड होती है या ट्रैप होती है, तो देखते हैं एक एक करके। स्टेप वन में क्या है कि solar radiation reaches the earth atmosphere, some of this is reflected back into space. तो जो सोलर रेडिएशन आ रही है, जो सूर्य की किरण आ रही है, तो वो अर्थ में आ रही है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, जो मोटी लाइन है तो उसके थ्रू आपकी जो सोलर रेडिएशन है तो अर्थ में जा रही है, बट कुछ हिस्सा इसका रिफ्लेक्ट बैक होके वापस स्पेस में चला जा रहा है। स्टेप टू में क्या है, the rest of sun's energy is absorbed by the land and the ocean heating the earth. तो जो, जो हिस्सा पृथ्वी पे आया तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो लैंड है वो गर्म हो जाती है, ओशियन गर्म हो जाता है और उस कारण पृथ्वी गर्म हो जाती है। स्टेप थ्री में क्या है, heat radiates from earth towards space. तो जो हीट है तो कुछ हिस्सा आपका ग्रीन हाउस गैसों की वजह से रिफ्लेक्ट हो जाता है, ठीक है। और स्टेप फोर क्या है, some of this heat is trapped by green house gases in the atmosphere keeping the earth warm enough to sustain life. तो अब उसमें से कुछ हीट क्या होती है, ग्रीन हाउस गैसों की वजह से एटमॉस्फेयर में आपकी रुक जाती है और जिससे कि अर्थ में लाइफ सस्टेन होती है, है ना, लाइफ वहाँ पे पाई जाती है। यही कारण है कि आपकी जो भी सूर्य से किरण आई तो कुछ हिस्सा उसका एब्जॉर्ब हुआ, कुछ वापस चला गया। अब जो वापस गया तो वो आधे रास्ते में आपका ग्रीन हाउस गैसों से मिला और रुक गया, ठीक है। अब स्टेप फाइव क्या है, human activities such as burning fossil fuel, agriculture and land clearing are increasing the amount of green house gases released into atmosphere. तो इंडस्ट्री या तो ऑटोमोबाइल, है ना, जैसे फॉसिल फ्यूल्स बर्न हो रहा है ऑटोमोबाइल से, है ना, तो ये क्या कर रहे हैं, ग्रीन हाउस गैसों को इंक्रीज कर रहे हैं, ठीक है। अब ये ग्रीन हाउस गैसेस अगर एनवायरनमेंट में ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो क्या होगा, स्टेप सिक्स में बता रहा है, this is trapping extra heat. तो जो रेडिएशन वापस चले जाना चाहिए वो और रुक जाता है, तो जिससे कि क्या होता है, अर्थ और गर्म हो जाता है, अपना जो अर्थ का एटमॉस्फेयर है वो और ज़्यादा गर्म हो जाता है, वहाँ पे टेम्परेचर और बढ़ जाता है। ओके, तो स्टेप वन में आपका क्या हो रहा है, सूर्य की किरण आ रही है, ठीक है। फिर स्टेप टू में कुछ आ रही है और कुछ वापस चली जा रही है। फिर थ्री में ये रेडिएट हो रही है टुवर्ड्स स्पेस, मतलब बाहर की तरफ जा रही है, बट स्टेप फोर में कुछ हिस्सा ट्रैप हो जा रहा है, ठीक है, रुक जा रहा है, ग्रीन हाउस गैसों के द्वारा रोक लिया जा रहा है। फिर स्टेप फाइव में ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से जो और गैसें आई तो वो क्या कर रही हैं आपको, मीन्स जो रेडिएशन जा रही है वापस स्पेस में उनको और रोक लेती हैं, है ना, फिर और एब्जॉर्ब करके उस रेडिएशन को उस पृथ्वी की सतह को और गर्म करती हैं। ओके, तो ये आपका green house effect है बेसिकली।
तो अब किस कारण से green house effect हो रहा है, तो जो इसका मेन रीजन है तो वो आपका एमिशन ऑफ गैसेस हैं, जैसे कि nitrous oxide, carbon dioxide, methane, ozone and water vapour. जैसे जैसे अगर इनका कंसंट्रेशन बढ़ता जाएगा, इनकी मात्रा बढ़ती जाएगी एटमॉस्फेयर में, तो अर्थ का टेम्परेचर वैसे वैसे और बढ़ता जाएगा, है ना। अब ये सारी चीज़ें जो ये green house gases हैं, इनके जो एमिट होने का जो कारण है, इनके एमिशन का जो कारण है, तो वो कुछ इस तरह है। जैसे पहला डिफॉरेस्टेशन। अगर डिफॉरेस्टेशन होगा, ठीक है, जैसे कि अगर पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी तो हम और पेड़ों को काटते जाएंगे, ठीक है, पेड़ों को काटते जाएंगे रहने के लिए या किसी भी पर्पस के लिए काटते जाएंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल क्या होगा, बढ़ जाएगा, और वो बढ़ेगा तो green house gases जो हैं तो वो आपकी बढ़ जाएगी बेसिकली, है ना, और आपकी जो रेडिएशन हो रही है तो वो और रुक जाएगी, है ना, और रुकेगी तो पृथ्वी की सतह और गर्म हो जाएगी। ओके, सेकंड है बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल। तो फॉसिल फ्यूल जैसे कि पेट्रोल और ये ऑयल, है ना, एंड वुड मतलब लकड़ी, और ये जो गैस वगैरह हैं, तो इनके रिलीज से क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में आपका, मतलब इनके बर्न होने से एटमॉस्फेयर में क्या होता है, एक्स्ट्रा आपका ये सल्फर डाइऑक्साइड, एन ओ टू और भी जो भी मीन्स पॉल्यूटेंट हैं, तो ये सारे आ जाते हैं हमारे कहाँ, एटमॉस्फेयर में, जिसकी वजह से आपका फिर वही green house gases का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हीट एटमॉस्फेयर में रुकेगी। नेक्स्ट है electrical appliances. Electrical appliances are amongst the major contributor to the green house effect. Electrical appliances हमारे क्या है, मेजर कंट्रीब्यूटर है green house effect के, ठीक है। कैसे, जैसे कि रेफ्रिजरेटर है, एयर कंडीशनर है, ठीक है, या और भी इस टाइप के अगर इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस की बात करें तो ये क्या करते हैं, ये एमिट, कुछ गैस एमिट करते हैं जिसको बोलते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। और ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन हमारा क्या करता है, बेसिकली green house effect का मेजर सोर्स है, मतलब green house effect इसी की वजह से होता है, मेन क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से, है ना। मतलब ज़्यादा कंट्रीब्यूशन, ज़्यादा कंसंट्रेशन इसी का होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, ग्रीन हाउस गैसों में, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हमारे मेजर रोल प्ले करते हैं green house effect के लिए। नेक्स्ट है इंडस्ट्रीज़। अब इंडस्ट्रीज़ में भी हम जानते हैं, अभी तक हमने देख चुका, ठीक है, कि ये इंडस्ट्री जो है तो वहाँ पे फॉसिल फ्यूल भी बर्न होते हैं और ये S O two N O two environment में निकालते हैं। अच्छा, एक चीज़ और है यहाँ पे कि जो एरोसॉल, जैसे जो इंडस्ट्री हो गई, जो पैकिंग इंडस्ट्री है, तो वो एरोसॉल कैन वगैरह जैसे पैक कर रही है ना, तो वहाँ पे एरोसॉल भी रिलीज़ होता है, तो ये एरोसॉल भी हमारा मेजर रोल प्ले करता है green house effect के लिए, ठीक है। अगर सीमेंट इंडस्ट्री की बात करें तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा मीन्स ऐसी गैसें प्रोड्यूस होती हैं जो कि ग्रीन हाउस का कारण बनती हैं, green house effect का कारण बनती हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर ऑटोमोबाइल की बात करें तो ऑटोमोबाइल में वही चीज़ है कि पेट्रोल डीजल ये आपका बर्न होता है, जिससे कि हार्मफुल गैसेस हमारे एटमॉस्फेयर में आती हैं, ठीक है। These gases in turn create the green house effect in the atmosphere. तो ये इन गैसों की वजह से green house effect एटमॉस्फेयर में बनता है, ठीक है। The forever increasing use of automobile has only added to the problem. अगर हम लगातार इस ऑटोमोबाइल का या ऑटोमोबाइल का मतलब, मतलब गाड़ियों का इस्तेमाल करते रहेंगे तो ग्रीन हाउस गैसों को हम कंटिन्यू बढ़ाते जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट है global warming. तो global warming kya hai basically? Global warming is the slow increase in the average temperature of earth atmosphere. तो जैसे जैसे अर्थ का एटमॉस्फेयर हमारा स्लो मोशन में, स्लो पेस में जो इंक्रीज होता जा रहा है, उसी को हम क्या बोलते हैं? Global warming, ठीक है। Because an increased amount of energy striking the earth from sun is being trapped in the atmosphere and not radiated out into the space. तो जो आपका रेडिएशन ट्रैप हो जा रहा है ग्रीन हाउस गैसों की वजह से जो रुक जा रहा है, उस वजह से जो पृथ्वी की सतह गर्म हो रही है उसको हम क्या बोलते हैं? Green house, sorry global warming कहते हैं, ठीक है। उस जिस प्रोसेस से मीन्स वो गर्म हो रहा है उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Global warming कहते हैं, ठीक है। Since the pre industrial period human activities are estimated to have increased earth global average temperature by about 1 degree Celsius. मतलब अगर प्री इंडस्ट्रियल मतलब जब इंडस्ट्री नहीं थी, अगर उससे पहले की बात करें तो तब से लेके अभी तक में लगभग आपका 1 डिग्री सेल्सियस आपका इंक्रीज हो चुका है टेम्परेचर, ठीक है। तब मतलब मान लीजिए अगर इंडस्ट्री आने से पहले अगर मैक्सिमम टेम्परेचर 46 था तो आज के टाइम पे 47 मैक्सिमम टेम्परेचर हो चुका है। कहने का ये मतलब है मीन्स 0.2 डिग्री सेल्सियस आपका हर 10 साल में इंक्रीज हो रहा है टेम्परेचर। ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर की बात की जा रही है तो वो आपका 0.2 डिग्री सेल्सियस हर साल बढ़ता ही जा रहा है, सॉरी हर 10 साल में बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है। तो जो green house gases अगर ज़्यादा बढ़ती जाएँगी तो global warming भी बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो what causes global warming, अच्छा ये इसके कॉज और green house effect जो हो रहा है, जो गैसेस प्रोड्यूस हो रहे हैं, इसके कॉज दोनों के लगभग सेम ही हैं, ठीक है। तो global warming occurs when carbon dioxide and other air pollutant collect in the atmosphere and absorb sunlight, ठीक है। अगर ये कलेक्ट होते हैं आपके एयर पॉल्यूटेंट या सी ओ टू, तो ये क्या करते हैं, सन, सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं and solar radiation that have bounced off the earth surface. तो जो आपका सूर्य की किरण है तो उसको एब्जॉर्ब करते हैं और वापस से अर्थ सरफेस में दे देते हैं, ठीक है, ग्रीन हाउस गैसों के द्वारा। Normally this radiation would escape into space, but this pollutant which can last for year to century in atmosphere trap the heat and cause the planet to get hotter. तो नॉर्मली ये रेडिएशन क्या होती है कि वापस से स्पेस में चली जाती है, बट ये जो एटमॉस्फेयर में हमारे कई सालों से ये जो मीन्स पॉल्यूटेंट इकट्ठे हैं, उस वजह से हीट हमारी ट्रैप हो जाती है, फंस जाती है, रुक जाती है और हमारा जो अर्थ का एटमॉस्फेयर है वो और गर्म हो जाता है। दीज हीट ट्रैपिंग पॉल्यूटेंट, ये जो हीट ट्रैपिंग पॉल्यूटेंट हैं तो ये कौन-कौन से हैं? Carbon dioxide, methane, nitrous oxide, water vapour और सिंथेटिक फ्लोरिनेटेड गैस। जैसे कि सिंथेटिक फ्लोरिनेटेड की अगर बात करूं तो ये वही क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, और सल्फर हेक्साफ्लोराइड, ये आपका सब सिंथेटिक फ्लोरिनेटेड गैसेस कहलाती हैं, ठीक है, जिसकी वजह से green house effect होता है। ओके, नेक्स्ट क्या है? Our current era of global warming is directly attributed to human activities. जो अभी के समय में global warming हो रही है तो ये ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से ही लगभग हो रही है, जैसे कि फॉसिल फ्यूल बर्न हो रहे हैं, कोल ऑयल और ये सब गैसें जो हैं तो आपका मीन्स बर्न हो रहे हैं, है ना, कोल बर्न हो रहा है, ऑयल बर्न हो रहा है, तो इन सब की वजह से हमारा मीन्स हम global warming को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। The carbon dioxide in the atmosphere has increased by 31% since the pre industrial period. तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो प्री प्री इंडस्ट्रियल पीरियड से, मतलब जब इंडस्ट्री नहीं थी तब से लेके अभी तक का अगर मेजरमेंट देखें तो 31% कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज हो चुकी है एटमॉस्फेयर में, ठीक है, जिसकी वजह से हीट ज़्यादा ट्रैप हो रही है और टेम्परेचर भी बढ़ रहा है। Many countries have signed a convention to reduce global house green house gases. तो कुछ जो कंट्रीज़ हैं तो उन्होंने मीन्स एक कन्वेंशन साइन करके रखा है अंडर द UNFCCC, मतलब United Nation Framework Convention on Climate Change. ये एक संस्था है बेसिकली जो क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है हमारे वर्ल्ड में तो उसको रेगुलेट करती है, ठीक है। तो कई कंट्रीज़ ने एक एग्रीमेंट साइन किया है कि हम ग्रीन हाउस गैसों का एमिशन थोड़ा कम करेंगे, बट हालांकि ऐसा हो नहीं पा रहा है, ठीक है। Next, effect of global warming. तो global warming जो हो रही है उसका इफेक्ट क्या होगा? Each year scientist learn more about the consequence of global warming and each year we also gain new evidence of its devastating impact on people and the planet. तो हर साल क्या कर रहा है वैज्ञानिक global warming के परिणामों के बारे में देखते हैं, ठीक है, सीखते हैं, और हम हर साल हम लोगों और ग्रह पर इनके विनाशकारी प्रभाव के नए सबूत भी मिलते हैं। तो हर साल बेसिकली रिसर्च होती है और जो global warming के जो रिजल्ट्स हैं वो देखे जाते हैं और उसका इफ़ेक्ट भी देखा जाता है। जैसे कि हीट वेव आती हैं, ठीक है, ड्रॉट सूखा पड़ जाता है, बाढ़ आ जाती है कहीं कहीं पे, तो ये सब कुछ global warming की वजह से ही है। और हर साल पिछली बार की तुलना से ज़्यादा ही उसकी इंटेंसिटी होती है, ठीक है। जो भी आपका ड्रॉट आ रहा है या हीट वेव आ रही है या बाढ़ आ रही है तो पिछले साल से वो ज़्यादा इंटेंसिटी की ही रहती है। Okay, if we are unable to reduce our emission, scientist believe that climate change could lead to death of more than two lakh fifty thousand people around the globe every year and force hundred million people into poverty by twenty thirty. ठीक है, अगर हम इस क्लाइमेट चेंज को नहीं रोक पाएँगे, इस global warming को नहीं रोक पाएँगे, तो साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि लगभग एक साल में ढाई लाख से ज़्यादा लोगों की मृत्यु होगा, मृत्यु होगी और लगभग 2030 तक ऐसा एस्टिमेशन है कि आपका 100 मिलियन लोग आपके क्या होंगे, गरीबी में चले जाएँगे, मतलब वो गरीब हो जाएँगे। ठीक है, 100 मिलियन लोग अगर हम इस global warming को नहीं रोक पाएँगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का रोज़गार चला जाएगा। ठीक है, बहुत से लोग मीन्स अगर उनका परिवार चला जाता है तो सब आखिर पॉवर्टी लाइन में ही चले जाते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन में बेसिकली चले जाते हैं, है ना, गरीबी रेखा से नीचे ही चले जाते हैं। ओके, नेक्स्ट इसका इफेक्ट और क्या है, disappearing glacier, early snow melt and severe drought will cause more dramatic water shortage and continue to increase the risk of wild fire. तो जैसे जैसे ग्लेशियर हमारे डिसअपियर हो रहे हैं, ठीक है, और स्नो मेल्ट हो रही है, जो जहाँ पे स्नो ज़्यादा पाई जाती है, तो global warming अगर होती जाएगी तो वो स्नो हमारी क्या होगी, मेल्ट होती चली जाएगी, है ना, वो बर्फ़ पिघलती चली जाएगी और कई जगह पे सूखा भी आ सकता है और अधिक पानी की कमी अगर हो जाएगी तो जंगल में जो आग है तो उसका खतरा भी बढ़ जाएगा। ठीक है, rising sea level will lead to even more coastal flooding on eastern seaboard. मतलब अगर सी लेवल अगर बढ़ता जाएगा, स्नो मेल्ट होएगी तो सी लेवल बढ़ेगा, सी लेवल बढ़ेगा, समुद्र का अगर स्तर बढ़ेगा तो बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा हो जाएँगे। Okay, forest, farms and cities will face troublesome new pest, heat wave, heavy downpours and increase flooding. तो जंगल, खेत और शहरों को परेशानी वाले नए कीट, गर्मी की लहरें, भारी बारिश और बाढ़ का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है, all of this can damage और डिस्ट्रॉय एग्रीकल्चर एंड फिशरीज। तो इन सब की वजह से क्या होगा ओवरऑल कि ये खेती को भी, जो हमारी खेती की प्रोसेस है उनको भी नुकसान पहुंचाएँगे और जो मछली पालन जो है तो उसको भी नुकसान पहुँच सकता है इस global warming की वजह से।
Okay, thank you.